नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। एक सीधा सवाल, महिलाओं पर हिंसा होती है, बच्चियाँ सड़कों पर नंगी दौड़ती हैं, खून रिश्ता रहता है, लेकिन प्रदेश के मुख्यमंत्री चुप रहते हैं, देश के प्रधानमंत्री चुप रहते हैं, और इसका क्या कनेक्शन है इन तमाम शहरों में बसने वाले लोगों की कायरता से, या यूँ कहिए हिंसा पर पट्टी बांधकर बैठे भारतीय नागरिकों से। सिर्फ सीधे सवाल आज इस कार्यक्रम में आपसे और हमारे आपके समाज से, जहाँ हम बैठे हुए हैं, हमारी आँखों के आगे बच्ची मदद की भीख मांगती है, एक नौजवान लड़का सरेआम पीटा जाता है और दोनों ही का कनेक्शन है, एक तरफ है महाकाल और दूसरी तरफ है गणेश उत्सव। एक बात आप सोचिए, ये जो तस्वीर है, ये जो बच्ची है, यह बच्ची किसी की भी हो सकती है, आपकी भी, मेरी भी, किसी की भी। इस समय जो देश में हाल चल रहे हैं, वहाँ जिस तरह से बलात्कारी और बलात्कारी मानसिकता वाले खुलेआम घूम रहे हैं, वे सिर्फ मणिपुर में ही नहीं लड़कियों को, महिलाओं को निर्वस्त्र कर रहे हैं या बेटियों को मारकर आराम से घूम रहे हैं और वहाँ के मुख्यमंत्री चुप रहते हैं। आज की तारीख में यह कनेक्शन ढूंढना जरूरी है और यह कनेक्शन हम और आप ही खो सकते हैं, क्योंकि पूरे समाज ने बड़े पैमाने पर, जो सभ्य समाज है, यह लड़की आठ किलोमीटर तक घूमती रही, एक घंटे तक सीसीटीवी फुटेज है, तमाम घरों में जाती रही, घंटी बजाती रही, कोई नहीं आया इसे कपड़ा उड़ाने के लिए। और देखिए, कोई नेता नहीं आया इस पर ट्वीट करने के लिए, कोई व्यक्ति नहीं पहुँचा इस पीड़ित महिला से, इस पीड़ित बच्ची से मिलने के लिए। ठीक उसी तरह से मणिपुर में जैसे सरेआम महिला को निर्वस्त्र घुमाया गया, बलात्कार हुआ, सामूहिक बलात्कार हुआ, सब कुछ आने के बाद भी आज की तारीख तक देश का कोई मंत्री वहाँ पहुँचा नहीं, ना महिला व बाल विकास मंत्री पहुँची। और हमारे प्रिय प्रधानमंत्री जो देश के कोने-कोने में जाते रहते हैं, विदेश की छोड़ भी दीजिए तो वह भी मणिपुर में जहाँ उनकी अपनी सरकार है वहाँ पहुँचते नहीं और इस मामले में भी चुप रहते हैं। महिला अपराधों पे ये जो चुप्पी है, और यौन आरोपी सांसदों को जो बचाने की राजनीति है, दरअसल वही इस पूरे समाज को हिंसा के पक्ष में खड़ा कर रही है। मेरा मन कर रहा है कि उज्जैन की नगरी की उस बस्ती में जाकर मैं खुद पूछूँ एक एक दरवाजा खटखटाकर कि क्या उनके घर में कोई बच्ची नहीं, कोई बेटी नहीं, क्या वहाँ पर कोई इंसान नहीं बचते हैं जिनके अंदर दिल हो, दुख दर्द हो, जो महसूस करें एक खून से सनी हुई बच्ची मदद के लिए गुहार करती रही और शर्मिंदा होता रहा महाकाल का यह शहर। दोस्तों, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में महाकाल की नगरी उज्जैन, जहाँ मेरा भी बचपन बीता है, उस उज्जैन की नगरी का वह वीडियो देखते समय हम सबकी, हम सबके भीतर की आत्मा हिल गई। लगा कि मानवता किस तरह से खत्म हो चुकी है इस सभ्य समाज में, जहाँ एक शख्स बाहर आकर देखता है बच्ची 12 साल की, 13 साल की बच्ची निर्वस्त्र घूम रही है, उसके शरीर से खून रिस रहा है, वह मदद की गुहार कर रही है और कोई नहीं आता। यह समाज हमने बना रखा है। और आप देखिए यही समाज किस तरह से बनता है जब इसी समाज में एक सांसद बृजभूषण शरण सिंह, भाजपा सांसद, वह यौन आरोपी, वह सरेआम घूमता है। यह कनेक्शन आपको और हमको समझना बहुत जरूरी है। और उससे भी शर्मनाक घटना यह कि ठीक उसी समय तमाम सरकारी आयोजन मध्य प्रदेश में होते हैं, मुख्यमंत्री लगातार ट्वीट करते हैं, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू रहती हैं वहाँ पर। इंदौर को सबसे स्मार्ट सिटी का, सबसे स्वच्छ नगर का पूरा का पूरा ओहदा मिलता है। सब कुछ चल रहा है बिल्कुल सामान्य, लेकिन इस बच्ची के बारे में, इस घटना के बारे में एक शब्द, एक शब्द न देश की राष्ट्रपति कहती हैं, ना मुख्यमंत्री कहते हैं। और मोदी जी, मोदी जी तो अपना अभिनंदन करा रहे हैं नारी शक्ति वंदन पर। ये जो पूरा का पूरा सीन है, इसे समझने की जरूरत है। यह बच्ची, इसका मजहब पता नहीं, इसकी जाति पता नहीं, लेकिन एक बात साफ है कि इस सभ्य समाज में इस तरह की अनगिनत बच्चियाँ आज की तारीख में हिंसा के कगार पर खड़ी हुई हैं। एक तरफ हमें इंदौर दिखाई देता है और दूसरी तरफ देश की राजधानी दिल्ली। दिल्ली में सुंदर नगरी में गणपति बप्पा मौर्या के नाम पर जो पूरा भव्य दिव्य आयोजन, जो विसर्जन, सब कुछ हो रहा है, उसी के बीच इस सुंदर नगरी में 26 साल के इसरार को पीट पीट कर मार दिया जाता है। मारने वाले वीडियो बनाते हैं। उसे एक बिजली के खंभे से पकड़कर मारा जाता है। वजह, वह चोरी करने गया था। वह गणेश जी के नाम का प्रसाद चुरा रहा था। और आप सोचिए, यह अपराध इतना बड़ा था इस भारतीय नागरिक का कि तमाम लोग, भीड़ उसे पीट पीट कर मार डालती है। एक तरफ महाकाल की नगरी और एक तरफ गणेश उत्सव। इस गणेश उत्सव में मैं सोच रही हूं कि जब हम गणपति बप्पा मौर्या अगली बरस तू जल्दी आ का नारा लगाते हुए हुजूम जा रहा है, उसमें सुंदर नगरी के लोग जिन्होंने वहां पर भी पूजा अर्चना सब की, जब आज वे ले जा रहे हैं तो क्या उनका दिल भारी है कि उन्होंने गणेश के नाम पर एक नागरिक की हत्या की, एक ऐसे नागरिक की जिसका अपराध सिर्फ और सिर्फ वह बता पाए कि वह केला चुरा रहा था। एक केले की कीमत एक नागरिक की मौत है। सोचिए हम विकसित भारत में कहां पहुंचे हैं, चंद्रयान के दौर में हम कहां पहुंचे हैं। दोस्तों, ये दोनों घटनाएं अलग-अलग हैं, लेकिन सोच एक ही है। एक तरफ हम पूरी तरह से मान लेते हैं कि जो हिंसा हो रही है बच्चियों पर, महिलाओं पर, जब तक वह हमें छू नहीं रही, हमारे घर को नहीं जला रही, हमारी बच्चियों को नहीं छू रही, तब तक इससे हमें फर्क नहीं पड़ना चाहिए। और वहीं दूसरी तरफ जहां धर्म का मामला आता है, वहां हम किसी को भी पीट पीट कर मारकर जश्न मनाने वाली उन्मादी भीड़ में तब्दील होते जा रहे हैं। यह भारतीय लोकतंत्र के लिए जितना खतरनाक है, उससे ज्यादा खतरनाक है हमारे अपने अपने धर्मों के लिए। कोई धर्म नहीं सिखाता दुनिया का कि आप धर्म के नाम पर मानवता की हत्या करें, आप धर्म के नाम पर एक बच्ची की मदद करने बाहर ना आए। ये सारा संसार जो रचा है ये बहुत ही खौफनाक और क्रूर है। शुक्रिया।